हाय स्टूडेंट, नमस्कार, मैं हूं मंजीत सिंह। तो इस वीडियो में आज मैं आप लोग को बताने वाला हूं quantity surveying and valuation subject में estimation of T type wall. अगर टी टाइप का वॉल बना हुआ है, brick wall, brick masonry wall T joint की तरह है, तो उसका एस्टिमेटिंग कैसे निकालते हैं आज हम लोग देखेंगे। यहाँ पर क्वेश्चन में आपको प्लान और एलिवेशन दोनों दिया गया है। यह है प्लान, दो दीवार बना हुआ है, दोनों वॉल, एक वॉल आपका ये है और दूसरा वॉल ये है। दोनों इस प्रकार से मिलते हैं, इस प्रकार से दोनों ज्वाइंट है कि वो प्लान में देखने में टी शेप की तरह दिखाई देता है और उसका ये क्रॉस सेक्शन है। <laughs> क्रॉस सेक्शन देखो यहाँ पर एक ही बनाया गया है, तो इसका मतलब क्या है कि दोनों ही दीवार का जो क्रॉस सेक्शन है वो सेम है, यानी इस वॉल का भी क्रॉस क्रॉस सेक्शन वही है और जो दूसरा वाला वॉल है आपका, इसका भी क्रॉस सेक्शन सेम है। ऑल डायमेंशन इन मीटर, अगर कहीं पर मैंने डायमेंशन नहीं लिखा है तो आप समझ जाएंगे मीटर में है। हर एक वैल्यू हमने इस यहाँ पे मीटर में लिया हुआ है, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप एक बात ध्यान देना, जब भी इस क्वेश्चन को सॉल्व करना, जब भी इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करना, तो इस टी सेक्शन में, ये जो टी शेप में दिखाई दे रहा है आपको, इसमें ये फ्लैंज है और ये वेब है, ये फ्लैंज है, ये वेब है। हमेशा फ्लैंज को आप पहले लेके सॉल्व करेंगे, उसके बाद वेब को लेके चलेंगे। यहाँ पर आप कुछ और नाम दे सकते हैं, फ्लैंज का नाम दे सकते हैं क्योंकि ये चार मीटर लंबी वॉल है, ये तीन मीटर लंबी वॉल है, इसे लॉन्ग वॉल का नाम दे सकते हैं, इसे शॉर्ट वॉल का नाम दे सकते हैं। ऐसा भी हो सकता है क्वेश्चन में ये थ्री मीटर दे दिया जाए, ये चार मीटर दे दिया जाए, तो ऐसी बात नहीं है कि आप हमेशा लॉन्ग वॉल को लेंगे फिर शॉर्ट वॉल को, ऐसा नहीं है। आपको ये ध्यान देना है कि हमें पहले इस वाले वॉल को लेना है, चाहे वो लंबी वॉल हो या छोटी वॉल हो, इससे मतलब नहीं है। हमेशा आप पहले इसी वॉल को लेंगे फिर इसको लेके चलेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं सॉल्व करूंगा शॉर्ट ट्रिक से, जिसमें आपको इस फिगर का एनालिसिस नहीं करना पड़ेगा और जल्दी से आप सॉल्व कर लेंगे। अगर आपको ये समझ में आ गया अच्छे तरीके से, बहुत अच्छी बात है। नहीं समझ में आएगा तो लास्ट में मैं दूसरे मेथड से बताऊंगा, जिसमें आपको इस फिगर को मैं पूरा ऑफसेट लेके बताऊंगा, उसमें टाइम लगता है। बट जो पहला मेथड मैं बताने जा रहा हूं वो बहुत ही अच्छा मेथड आपके लिए होगा, बस ध्यान से समझना है आप। यहाँ पर ये जो प्लान दिया गया है, प्लान में देखिए वॉल का थिकनेस 0.3 मीटर है और इसके क्रॉस सेक्शन में देखिए वॉल का थिकनेस 0.3 मीटर सुपर स्ट्रक्चर में है। इसका मतलब है ये जो प्लान दिया गया है ये सुपर स्ट्रक्चर का दिया गया है, ये फाउंडेशन का नहीं दिया गया है, या फाउंडेशन में जो brick wall, ब्रिक वर्क किया गया है उसका सेक्शन नहीं दिया गया है, वहाँ का प्लान नहीं दिया गया है। ये प्लान केवल सुपर स्ट्रक्चर का है। जब इसका फाउंडेशन बनाया गया होगा तो इसका ब्रिथ लेंथ सब कुछ ज़्यादा होगा, बट वो हमें यहाँ पर दिखाया नहीं गया है। यहाँ पर हमें केवल यहाँ सुपर स्ट्रक्चर का प्लान दे दिया गया है। ठीक है, हमें यहाँ पे चार चीज़ें निकालने के लिए कहा है। क्या क्या कहा गया है? Earth excavation work, cement concrete in foundation, brick masonry in foundation and last brick masonry in super structure. इतना ही दिया जाता है। इसके अलावा अगर और कुछ भी दे सकता है आपको तो सीमेंट प्लास्टर हो सकता है दे दिया जाए या वाइट वॉश दे दिया जाए, इसके अलावा और कुछ आपको नहीं दिया जाएगा। ठीक है, <coughs> तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं अर्थ एक्सकेवेशन, अर्थवर्क। सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे अर्थवर्क को। ठीक है, अब अर्थवर्क में सबसे पहले लॉन्ग वॉल को ले लेंगे। यह है लॉन्ग वॉल, यह है शॉर्ट वॉल। तो यहाँ पे हम नाम लिखेंगे long wall. Number of long wall कितना है? एक है। देखो एक लॉन्ग वॉल है और एक शॉर्ट वॉल है, तो नंबर ऑफ वॉल में आप एक ही लिखेंगे। ये कॉलम मैंने जानबूझ के यहाँ पे दे दिया है, ये कॉलम मैंने यहाँ पर जानबूझ के दे दिया है, इसकी ज़रूरत यहाँ पर नहीं है। ठीक है, तो नंबर ऑफ लॉन्ग वॉल कितना है? एक। अब लेंथ कैसे निकालेंगे आप, लेंथ का तरीका समझ लीजिए। ये लॉन्ग वॉल की लंबाई सुपर स्ट्रक्चर में कितना है? 4 मीटर है। इसमें कितना लंबाई प्लस लेके चलेंगे आप, क्योंकि जब अर्थवर्क किया गया होगा तो उसकी लंबाई ज़्यादा रखा गया होगा, ब्रिथ भी ज़्यादा था। अब देखिए अर्थवर्क में ब्रिथ कितना है, 0.9 मीटर ब्रिथ है। तो जितना ब्रिथ दिया रहता है उसमें से हमेशा माइनस करेंगे आप 0.3। जो भी वर्क यहाँ पे लेके चलेंगे उसके ब्रिथ में हमेशा माइनस करेंगे 0.3। तो 0.9 में से 0.3 माइनस करेंगे तो 0.6 बचेगा, वही 0.6 यहाँ पर जोड़ देते हैं तो ये हो जाएगा 4.6 मीटर। तो यहाँ पे लंबाई कितना निकल के गया, 4.6। यही कॉन्सेप्ट आपका लास्ट तक चलता रहेगा लॉन्ग वॉल के लिए, ठीक है। बी और डी में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा क्योंकि बी का वैल्यू आपको दिखाई दे रहा है, कितना है 0.9 मीटर, इसमें कैलकुलेशन करने की नीड नहीं है। अब इसका डेप्थ देखिए, डेप्थ यहाँ से लेके यहाँ तक लेके चलेंगे क्योंकि जब मिट्टी की खुदाई किया जाएगा फाउंडेशन में तो नीचे से लेके जीएल लाइन तक किया जाता है। तो देखिए कितना है, पाँच दो सात दो नौ तीन बारह, यानी one point two metre, one point two metre ये डेप्थ हो गया, ठीक है। इसी प्रकार शॉर्ट वॉल का निकाल लीजिए। शॉर्ट वॉल में एक चीज आप ध्यान देंगे, नंबर ऑफ वॉल तो एक ही है, लंबाई कितना है, तीन मीटर है, तो लंबाई तीन मीटर ही रहेगा, इसके लंबाई में कोई भी चेंजिंग नहीं होता है। न तो एल सेक्शन में कभी भी जो दूसरा वाला वॉल होता है शॉर्ट वॉल, जो मैंने इससे पहले वाले वीडियो में बताया था, उसमें हमेशा लॉन्ग वॉल जो आपका उसमें वर्टिकल जो लेंथ था उसमें चेंजिंग हुआ था, बट हॉरिजॉन्टल वाले लेंथ में चेंजिंग नहीं हुआ था। एल टाइप में, एल टाइप का जो बना था इसमें चेंजिंग होता था, इसमें नहीं होता था। और एल टाइप के क्वेश्चन में इसके लंबाई में चेंज होगा फ्लैंज में, बट वेब में कोई भी चेंजिंग नहीं होगा। इस चीज़ को आप रट लीजिए, यही शॉर्ट ट्रिक है समझने का कि शॉर्ट वाल वाले लेंथ में कोई भी परिवर्तन नहीं होता है। क्यों नहीं परिवर्तन होता है वो मैं वीडियो के एंड में बताऊंगा, जब पहले मेथड से कंप्लीट कर लूंगा तब। तो ये तीन मीटर है आपका, ठीक है, तो तीन मीटर ही रहेगा। और बी और डी का वैल्यू जो लॉन्ग वॉल में है वही शॉर्ट वॉल में रहेगा, क्योंकि दोनों वॉल का ही क्रॉस सेक्शन सेम है। तो बी और डी आप यहां से देख के लिख लेंगे। अब इनका क्वांटिटी निकालिए। क्वांटिटी जब निकालेंगे तो चारों का मल्टीप्लाई करते हैं, 4.6 point six into zero point nine into one point two, एक में मल्टीप्लाई करेंगे तो वही आएगा, तो उसमें करने की आवश्यकता नहीं है। फिर दोनों को प्लस कर देंगे, 8.2 मीटर क्यूब अर्थवर्क आ गया। यानी यहाँ पर जो मिट्टी की खुदाई करनी होगी वो कितनी करनी होगी, 8.2 मीटर क्यूब। अब सीमेंट कंक्रीट इन फाउंडेशन की बात करेंगे। Cement concrete in foundation, यहाँ पर भी आपको लॉन्ग वॉल का निकालेंगे। अब देखिए जितने ब्रिथ में, जितने लंबाई में अर्थवर्क किया गया है उस पूरे लेंथ ब्रिथ एरिया में सीमेंट कंक्रीट डाला जा, जाएगा। कैसे पता चलता है? इस फिगर से पता चलता है। देखिए पूरे ब्रिथ में सीमेंट कंक्रीट किया गया है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि लॉन्ग वॉल की लंबाई वही रहेगा सीमेंट कंक्रीट में, ब्रिथ का वैल्यू भी वही रहेगा, बट डेप्थ चेंज हो जाएगा। यहाँ पर सीमेंट कंक्रीट की जो गहराई है वो कितना है, 0.3 मीटर, तो यहाँ पर 0.3 मीटर लिख देंगे। शॉर्ट वॉल में वैसे ही करेंगे जैसा मैंने आपको बताया। नंबर ऑफ वॉल एक है, लेंथ में कोई परिवर्तन नहीं होगा, 3 मीटर लिखेंगे और बी और डी का वैल्यू वही लिखेंगे जो सी, जो आपने लॉन्ग वॉल में लिखा हुआ है। इसे भी कैलकुलेट कीजिए, सबका मल्टीप्लाई कर लीजिए। Three into point nine into point three तो जीरो पॉइंट एट वन हो जाएगा ये। Two point zero five metre cube cement concrete आ गया, ठीक है। अब मैं बात करूंगा brick masonry in foundation, brick work in foundation. Foundation में जो ब्रिक वर्क किया जाएगा, यहाँ पर देखिए ब्रिक वर्क जो किया गया है ये जीएल लाइन के नीचे का पोर्शन फाउंडेशन कहलाता है। तो इसमें एक ऑफसेट, दो ऑफसेट, तीन ऑफसेट, तीन ऑफसेट में ब्रिक वर्क किया गया है, तीन ऑफसेट में किया गया है। तो सबसे पहले यहाँ हम लिखेंगे ब्रिक वर्क इन फाउंडेशन और इसमें लॉन्ग वॉल पहले ले लीजिए। लॉन्ग वॉल में तीनों ऑफसेट का पहले कंप्लीट कर लेते हैं, फिर शॉर्ट वॉल में चलेंगे। First offset, number of wall कितना है, 1। अब देखिए लंबाई कैसे निकालेंगे, लेंथ कैसे निकालेंगे लॉन्ग वॉल की। पहले ब्रिथ आपका 0.9 था तो 0.9 में से 0.3 माइनस किए थे। अब आपका ब्रिथ 0.6 है तो 0.6 में से 0.3 माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, 0.3 हो जाएगा। तो इस 4 मीटर में कितना ऐड करेंगे आप, 0.3, तो ये हो जाएगा 4.3। तो लेंथ कितना निकल के आ गया आपका, 4.3 मीटर। बी और डी, बी और डी यहाँ से देख के लिखिए, बी का वैल्यू है 0.6 और डी का वैल्यू है 0.2।
इसी प्रकार सेकेंड ऑफसेट में आप निकालेंगे। जब सेकेंड ऑफसेट में निकालेंगे तब क्या काम करेंगे, अब इसमें कितना लंबाई प्लस करेंगे। अब जब सेकेंड ऑफसेट का ब्रिथ देखिए कितना है, 0.5 मीटर, तो 0.5 मीटर में से 0.3 माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, 0.2 बचेगा। वही 0.2 यहाँ प्लस कर दीजिए तो ये 4.2 आ जाएगा। तो यहाँ पर सेकेंड ऑफसेट में लेंथ कितना हो जाएगा, 4.2, और बी का वैल्यू 0.5, डी का वैल्यू 0.2। बिल्कुल इसी प्रकार आपको तीसरे ऑफसेट का भी निकालना है। तीसरे ऑफसेट में कितना लंबाई प्लस करेंगे, तीसरे ऑफसेट में देखिए 0.4 मीटर ब्रिथ है तो 0.4 में से 0.3 माइनस करेंगे तो 0.1 बचेगा, तो ये लंबाई हो जाएगा 4.1। तो यहाँ पे लिख दीजिए 4.1 और बी का वैल्यू 0.4 और डी का वैल्यू 0.5। ये हो गया लॉन्ग वाल का आपका। अब आप शॉर्ट वाल में निकालेंगे तो शॉर्ट वाल में जैसा आपको मैंने बताया है कि उसके लेंथ में कोई भी कमी नहीं होगा। First offset, second offset and third offset, one one one, तीनों में लंबाई में कोई चेंजिंग नहीं होगा। 3 मीटर है तो 3 मीटर लंबाई ही रहेगा। बी और डी का वैल्यू यहाँ से देख के लिख लीजिए जो लॉन्ग वाल में दिया गया है। बी और डी में कोई चेंजिंग नहीं होगा। अब कैलकुलेट कर लीजिए पूरा और सबको प्लस कर लीजिए लास्ट में, ये हो जाएगा 4.3 इंटू <coughs> point six into point two, three point zero one. अब लास्ट ऑफसेट और बचता है आपका, लास्ट ऑफसेट यानी पांचवा ऑफसेट, लेकिन पांचवा ऑफसेट नहीं लिखेंगे, उसका हम नाम, नाम दे देंगे सुपर स्ट्रक्चर का, brick work in super structure.
और यहाँ पर लॉन्ग वॉल। एक लंबाई कैसे निकालेंगे? अब जब हम यहाँ का निकालेंगे तो यहाँ का ब्रिथ 0.3 है, तो 0.3 में से 0.3 माइनस करेंगे तो 0 आ जाएगा, यानी 4 मीटर में 0 प्लस करेंगे तो 4 मीटर ही आपका आ जाएगा। बी का वैल्यू 0.3 और हाइट कितना है यहाँ से यहाँ तक, ये है, इसको हटा दीजिए, 3.5 मीटर। शॉर्ट वॉल में लंबाई में कोई परिवर्तन नहीं होगा, बी और डी जो लॉन्ग वॉल का है। 4.2 ठीक है। <coughs> तो इस प्रकार आपने ये चारों पर्टिकुलर वर्क का निकाल लिया। ठीक है, तो मैं समझता हूँ कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, इतना कोई डिफ़िकल्ट नहीं है, बहुत ईजिली इस तरीके से आ गया। आपका अर्थवर्क भी सॉल्व हो गया, सीमेंट कंक्रीट भी सॉल्व हो गया, ब्रिक वर्क इन फाउंडेशन में यहाँ टोटल हमने किया हुआ है, उसके बाद brick work in super structure का भी निकल कर सामने आ गया। ठीक है, अब मैंने आपको पहले बताया था, ये तो हो गया शॉर्ट ट्रिक, इसमें आपको ज़्यादा परेशानी <coughs> नहीं हुआ, बहुत ईजिली तरीके से हम लोगों ने सॉल्व कर लिया, बहुत ईजी तरीके से सॉल्व हो गया, इतना प्रॉब्लम नहीं हुआ। अगर आप लोग को यहाँ शायद नीचे नहीं दिख रहा है तो मैं ऐसे बोल दे रहा हूँ, लॉन्ग वॉल में देखिए लेंथ 4 मीटर रहेगा, 4 मीटर, बी और डी का वैल्यू 0.3 मीटर उसका ब्रिथ है और डी का वैल्यू कितना है 3.5, तो यहाँ पर मैंने लिखा 0.3 ब्रिथ हो गया और डी का वैल्यू 3.5 हो गया, मल्टीप्लाई करेंगे तो 4.2 मीटर क्यूब आ जाएगा। शॉर्ट वॉल में क्या है, लंबाई में कोई चेंजिंग नहीं होगा, 3 मीटर है, सब जगह मैंने 3 मीटर ही लिया है तो 3 मीटर ही रहेगा। बी और डी का वैल्यू वही लिख लीजिए जो लॉन्ग वॉल में है 0.3 और 3.5, इसका मल्टीप्लाई कर लीजिएगा तो 3.15 आ जाएगा। फिर दोनों को जब प्लस करेंगे तो 7.35 मीटर क्यूब यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, चलिए मैं अब आपको बताता हूँ कि ऐसी क्या वजह है कि जो कि लॉन्ग वॉल के लंबाई में इतना चेंजिंग हुआ बट शॉर्ट वॉल के लंबाई में कोई भी परिवर्तन या कोई भी चेंजिंग नहीं हुआ। ऐसा क्या वजह है, क्या रीजन है, उसको हम लोग समझते हैं।
<coughs> देखिए, जब <coughs> केवल लॉन्ग वॉल के लंबाई में ही चेंजिंग क्यों हुआ, शॉर्ट वॉल में नहीं हुआ। यहाँ पर जो प्लान दिया गया है वो सुपर स्ट्रक्चर का दिया गया है, बट जब नीचे फाउंडेशन बनाई जा रही थी तो उसका ब्रिथ ज़्यादा लेके चले थे, ज़्यादा ब्रिथ होने के वजह से उसकी लेंथ भी बढ़ गई थी। आइए उसी का हम डायग्राम पूरा डिटेल में बनाते हैं। यह है आपका फोर मीटर यहाँ से लेके यहाँ तक, और ये है थ्री मीटर। ये यहाँ का प्लान दिया गया है, लेकिन बगल में ये जो ऑफसेट है इसका भी बना लीजिए डायग्राम। आप कैसे बनाएंगे, जीरो पॉइंट पहले थ्री था, फिर जीरो पॉइंट फोर हो गया। इसका मतलब क्या है कि जीरो पॉइंट वन मीटर ज़्यादा हुआ है। तो जीरो पॉइंट वन कैसे ज़्यादा हुआ है, जीरो पॉइंट वन का आधा इधर और जीरो पॉइंट वन का आधा इधर, यानी जीरो पॉइंट जीरो फाइव इधर है, जीरो पॉइंट जीरो फाइव इधर है। ये जीरो पॉइंट जीरो फाइव लेंथ ज़्यादा हुआ है इधर भी और इधर भी, तो यानी जीरो पॉइंट जीरो फाइव। जब यहाँ का ब्रिक वर्क किया गया था तो इसकी लेंथ कितना लेके चले थे, जीरो पॉइंट जीरो फाइव बढ़ा दिया गया था इस तरीके से। ठीक है, ब्रिथ कितना हो गया, जीरो पॉइंट फोर। अब देखो जीरो पॉइंट फाइव इधर बढ़ा, जीरो पॉइंट फाइव इधर बढ़ा, तो ये लंबाई कितना हो गया, जीरो पॉइंट फोर हो गया था। इधर से भी लंबाई है, ये पूरा कितना हो गया, जीरो पॉइंट फोर हो गया। चारों तरफ जीरो पॉइंट जीरो फाइव लंबाई बढ़ा दिया गया। <coughs> अगर मैं लिखना चाहूँ तो लिख देता हूँ यहाँ पे, ये लंबाई कितना बढ़ाया गया यहाँ पे लिख देते हैं जीरो पॉइंट जीरो फाइव। ठीक है, दूसरे ऑफसेट की बात करूं मैं तो जीरो पॉइंट फोर से जीरो पॉइंट फाइव हो गया, फिर वही चीज़ आया, जीरो पॉइंट वन मीटर लेंथ ज़्यादा हो गया, यानी जीरो पॉइंट जीरो फाइव इधर, जीरो पॉइंट जीरो फाइव इधर। एक ऑफसेट और बना दीजिए।
अब ये पूरा लेंथ कितना हो गया, 0.5, कहीं और यहाँ पे लिख लीजिए, चाहो तो या इधर भी लिख लीजिए, दोनों में सेम है। ये लंबाई भी कितना है आपका, 0.05 मीटर में है सब। उसके बाद 0.5 से 0.6 हो गया, फिर वही चीज, तो ये हो गया आपका पूरा लेंथ 0.6, ये भी 0.5 05 हो गया। अब लास्ट में 0.6 से 0.9 हो गया, यानी 30 सेंटीमीटर बढ़ गया, 15 सेंटीमीटर इधर, 15 सेंटीमीटर इधर। अब 15 सेंटीमीटर का ऑफसेट बना देंगे एक, ये 15 सेंटीमीटर लंबाई बढ़ा इसका यहाँ पे, और ये टोटल लंबाई हो गया आपका 0.9। ऐसे इधर भी चाहो तो लिख लो 0.9, ठीक है। <coughs> अब मैं बात करूंगा अर्थ वर्क का, लॉन्ग वॉल की बात करूंगा, इस वॉल का। अब देखिए, जब मिट्टी की खुदाई किया गया फाउंडेशन करते समय इतना एरिया लेके चले थे, और जैसे जैसे नीचे से ऊपर तरफ कंस्ट्रक्शन होता हुआ चला जाता है, वैसे वैसे उसकी ब्रीथ लेंथ कम होता हुआ चला जाता है, और लास्ट में क्या बचता है, उसका थिकनेस लास्ट में बचेगा 0.3 मीटर, और लंबाई बचेगा 4 मीटर, और ये लंबाई बचेगा 3 मीटर। लेकिन फाउंडेशन के लिए ब्रिथ ज़्यादा लेके चले थे, इसकी वजह से लेंथ उसकी ज़्यादा हो गई थी। अब मैं बात करूंगा अर्थ वर्क में लॉन्ग वॉल का लंबाई 4.6 कैसे आया। देखो, आपको मैं यहाँ जो समझाना चाह रहा हूँ, बी और डी में कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं है, क्योंकि बी और डी आपने यहां से देख के लिखा हुआ है और बी और डी साफ-साफ दिखाई दे रहा है। केवल मैं लेंथ समझाना चाह रहा हूं कि लेंथ में क्यों चेंजिंग हुआ, लॉन्ग वॉल में ये लेंथ कैसे निकल के आया है और शॉर्ट वॉल में चेंजिंग क्यों नहीं हुआ है। पहले लॉन्ग वॉल की लंबाई निकाल के चलते हैं। चलिए देखिए, 4 मीटर लंबाई यहां से लेके यहां तक है आपका, क्वेश्चन में दिया गया था, ये देखो 4 मीटर दिया गया है, तो ये हो गया 4 मीटर प्लस यहां से यहां तक लंबाई फोर मीटर है और बी का और कितना प्लस करेंगे, इतना लंबाई और, और इतना लंबाई और आप प्लस कर देंगे। तो ये लंबाई कितना है देखिए, ये पाँच पाँच सेंटीमीटर का ऑफसेट है, पाँच पाँच दस पाँच पंद्रह, और ये वाला ऑफसेट पंद्रह सेंटीमीटर का है, देखिए जीरो पॉइंट वन फाइव का। इन सबको जोड़ेंगे आप ना तो कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट थ्री आ जाएगा। Zero point zero five plus zero point zero five plus zero point zero five plus zero point one five करेंगे तो जीरो पॉइंट थ्री मीटर आ जाएगा। प्लस जीरो पॉइंट थ्री इधर भी है, जीरो पॉइंट थ्री इधर भी है, ये लंबाई कितना हो गया फोर पॉइंट सिक्स। मैंने यहाँ पे कितना लिखा है फोर पॉइंट सिक्स। बात समझ में आई कि नहीं? ब्रिथ कितना लेके चलेंगे आप, ब्रिथ जीरो पॉइंट नाइन, ब्रिथ कितना लेके चले जीरो पॉइंट नाइन, और डेप्थ कितना वन पॉइंट टू। यानी कि लॉन्ग वॉल में जब मैंने एस्टिमेटिंग किया तो लंबाई यहां से लेके यहां तक चले हैं और ब्रिथ जीरो पॉइंट नाइन लेके चले हैं। तो देखा जाए तो ब्रिथ मैंने इतना लिया जीरो पॉइंट नाइन मीटर, जीरो पॉइंट नाइन, यहां तक क्लियर हो गया। अब शॉर्ट वॉल में लंबाई तीन मीटर क्यों आता है ये देखिए। अब तीन मीटर देखिए यहां से लेके यहां तक दिया गया है। अब आपके मन में विचार आ रहा होगा कि ये लंबाई तो बढ़ गया, ये ये लंबाई कितना है जीरो पॉइंट थ्री है, तो ठीक है ये जीरो पॉइंट थ्री लंबाई ज़्यादा हुआ, लेकिन इतना लंबाई कम भी तो हुआ, क्योंकि शॉर्ट वॉल में लंबाई थ्री मीटर यहां से लेके यहां तक दिया गया है, और जब हम लॉन्ग वॉल का निकाले थे तो इतना लंबाई जो शॉर्ट वॉल का था वो लॉन्ग वॉल में चला गया। ये है लॉन्ग वॉल का एस्टिमेटिंग हमने निकाला हुआ है। तो इतना जो लंबाई था शॉर्ट वॉल का 0.3 मीटर जो था वो लॉन्ग वॉल में चला गया। देखिए तीन मीटर हमारा यहां से लेके यहां तक है, तो ये लंबाई तो ये लंबाई जो शॉर्ट वॉल का है वो तो लॉन्ग वॉल में चला गया। तो ये जीरो पॉइंट, अब टोटल लंबाई यहां से लेके यहां तक तीन मीटर है हमारा, तीन मीटर, इसमें माइनस करना पड़ेगा जीरो पॉइंट थ्री मीटर और प्लस करना पड़ेगा जीरो पॉइंट थ्री, तो प्लस माइनस की वजह से वो कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा केवल तीन मीटर। क्योंकि जितना लंबाई शॉर्ट वॉल में इधर बढ़ता है उतना ही लंबाई शॉर्ट वॉल का लॉन्ग वॉल में चला जाता है, जो कि हम लॉन्ग वॉल में कंसीडर कर लेते हैं। इसलिए शॉर्ट वॉल के लंबाई में कोई परिवर्तन नहीं होगा। जैसे जैसे ऑफसेट बदलेंगे आप, लंबाई कम होता हुआ चला आएगा और इधर से लॉन्ग वॉल का ब्रिथ कम होता हुआ चला आएगा, ये ब्रिथ इधर की तरफ जाएगा तो यहां से भी ऑफसेट ये इधर की तरफ आएगा। तो जितना ये लाइन इधर जाएगा, जितना ये लॉन्ग वॉल आपने शॉर्ट वॉल में ले लिया है, जितना कम करेंगे उतना इधर से भी कम होगा। इसलिए शॉर्ट वॉल के लंबाई में कोई परिवर्तन नहीं होगा। जैसे जब brick wall की बात करेंगे, जब हम यहाँ तक ऑफसेट ले लेंगे, यहाँ से यहाँ तक, तो ब्रिथ हम यहाँ से यहाँ तक ले लेंगे तो इतना कंसीडर हो जाएगा। तो इधर वाली लंबाई भी तो यहाँ तक लेंगे, अब आप समझ गए होंगे। कहने का मतलब यह है कि लॉन्ग वॉल में लंबाई आपने इतना लिया, ब्रिथ इतना लिया, तो ये कुछ लंबाई जो है शॉर्ट वॉल का लॉन्ग वॉल में चला जाता है, उतना ही लंबाई लॉन्ग वॉल में चला जाता है जितना यहाँ पे बढ़ा हुआ होता है। तो जितना इधर कम हुआ उतना इधर बढ़ गया, इसलिए वो दोनों इक्वल कैंसिल हो जाता है, तो केवल तीन मीटर ही आपकी लंबाई बचती है। तो अब आप समझ गए होंगे। इसी प्रकार हर एक ऑफसेट में इसी तरह से इसका लंबाई जो है लॉन्ग वॉल का बढ़ता हुआ चला गया है और शॉर्ट वॉल में कोई भी चेंजिंग नहीं हुआ है। ठीक है, बाद में ये लंबाई कम होते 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 लास्ट में चार मीटर पे आ जाता है, जो कि सुपर स्ट्रक्चर में आ जाता है। ठीक है, तो फिर मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में नए क्वेश्चन के साथ। अगर आपको ये क्वेश्चन बहुत अच्छा समझ में आया आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे इस टाइप के क्वेश्चन और भी सिविल वाले स्टूडेंट को आ सके। जो चीज़ें आपको आती है वही चीज़ और भी बच्चों को आनी चाहिए, इसलिए इसे और आगे बच्चों तक पहुंचाइए इसे। फिर मिलता हूं मैं नेक्स्ट वीडियो में।